पंजाब में विधानसभा चुनावों का बिगुल बज चुका है। इसी के चलते पंजाब में जो प्रमुख राजनीतिक दल हैं, वे भी काफी सक्रिय हो गए हैं। आपको बता दें, कुछ समय पहले आम आदमी पार्टी की ओर से नंबर जारी कर पंजाब की जनता से राय मांगी गई थी कि पंजाब में सीएम का फेस कौन होना चाहिए, जिस पर लाखों लोगों ने अपनी राय भी दी थी। इसी तर्ज पर अब कांग्रेस पार्टी की ओर से भी एक सर्वे किया जा रहा है। आम आदमी पार्टी की ओर से सीएम फेस घोषित किए जाने के बाद अन्य दलों पर भी सीएम फेस का दबाव बढ़ गया है। आपके सीएम फेस के लिए करवाए गए सर्वे के बाद अब कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी के काफी करीबी निखिल अल्वा ने भी अपने ट्विटर हैंडल पर पंजाब में कांग्रेस के सीएम फेस के लिए सर्वे करवाकर नई चर्चा को हवा दी है। उन्होंने ट्विटर पर मुख्यमंत्री पद के फेस के लिए चार विकल्प दिए। पहले नंबर पर आपको बता दें कि चरणजीत सिंह चन्नी है, दूसरे पर नवजोत सिंह सिद्धू हैं, तीसरे पर सुनील जाखड़ और चौथे पर सीएम चेहरे की जरूरत ही नहीं, ऐसा विकल्प उन्होंने शामिल किया है। दिलचस्प बात यह है कि बुधवार को ही पार्टी के पंजाब प्रभारी हरीश चौधरी ने पंजाब में सीएम का चेहरा ना देने और संयुक्त तौर पर चुनाव लड़ने की बात कही थी। उन्होंने कहा था कि चरणजीत सिंह चन्नी, नवजोत सिंह सिद्धू और सुनील जाखड़ ही हमारे नेता हैं। सीएम का फैसला चुनाव के बाद होगा। राहुल गांधी के करीबी निखिल अल्वा कांग्रेस की वरिष्ठ नेत्री मार्गरेट अल्वा के बेटे हैं। वो राहुल गांधी का इंटरनेट मीडिया संभालते हैं। अल्वा की ओर से करवाए गए सर्वे में सिर्फ बारह लोगों ने भाग लिया। इसमें सबसे ज्यादा अड़सठ दशमलव सात प्रतिशत वोट चरणजीत सिंह चन्नी को मिले, ग्यारह दशमलव पाँच प्रतिशत वोट नवजोत सिंह सिद्धू को मिले, नौ दशमलव तीन प्रतिशत सुनील जाखड़ को मिले और दस दशमलव चार प्रतिशत लोगों ने कहा कि सीएम का चेहरे की तो जरूरत ही नहीं है।